गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरा नाम नरेंद्र सिंह है और एक आपसे सवाल करना चाहता हूँ, क्या आपने अपने करियर के बारे में सोचा है कि आपको Graduation के बाद में क्या करना है? या तो आप Graduation कर रहे हैं अभी, या आप Graduation कर चुके हैं, या आपकी कोई भी एजुकेशन हो, क्या आपने अपने जीवन की जो जीविका है वो आपने चुनी कि आपको उस जीवन को एंजॉय करने के लिए आपने क्या काम करना है? अगर नहीं तो आप इस मेरी पूरी वीडियो को देखिए और आपको आपके सवालों के जवाब ज़रूर मिलेंगे। दोस्तों, आपने जो भी कोर्स आपने किया है, आपने आप एजुकेटेड हैं या नहीं है, पर हर किसी के अंदर कोई ना कोई टैलेंट छुपा होता है, उसके बेसिस पे वो अपने जीवन का जीविकोपार्जन वो बहुत आसानी से कर सकता है। बट शर्त यह है कि उसको एक सही दिशा, एक सही मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है। वो मार्गदर्शन क्या हो, वो कैसे मार्गदर्शन मिले, वो आपको गाइडेंस कैसे मिले, वो ये जीवन में मेरे साथ में बहुत बड़ी प्रॉब्लम रही, लेकिन हाँ आज मैं इस सिचुएशन पर हूँ कि मैं आपको बहुत अच्छे से गाइड कर सकता हूँ। मेरा नाम नरेंद्र सिंह है और मैं एक आईटी कंपनी को चलाता हूँ। साथ ही साथ में मैं कुछ और भी फ्री कंसल्टेशन देने का मैं काम करता हूँ लोगों के लिए, जिससे लोगों का कुछ भला हो सके। मैं इसके साथ ही साथ में मैंने बहुत सारे टेक्निकल कोर्सेस मैंने किए हुए हैं। मैं नॉर्मल मैंने बीए किया था और उसके बाद आज मैं ऑर्गेनिक खेती के लिए लोगों को कंसल्टेशन देने का काम करता हूँ। साथ ही साथ में और भी बहुत सारी सेवाएँ हैं जो मैं लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता हूँ। यकीन माने उसका कोई चार्जेस नहीं होते हैं। आप एक लाइफ में आप कुछ अच्छी स्टेज हासिल कर जाएंगे, बस वो मेरा एक उद्देश्य है कि आपके लिए मैं अगर कुछ कर पाया लाइफ में, देन वो मेरे लिए सबसे एक अच्छे पल होंगे मेरी ज़िंदगी के लिए। तो करियर, करियर के बारे में हम बात कर रहे हैं कि करियर कैसा होना चाहिए। करियर के अंदर आपको टाइम होना चाहिए, आपके पास में पैसा होना चाहिए, उस पैसे को एंजॉय करने के लिए पास के लिए आपके पास बहुत सारा समय होना चाहिए। समय और पैसा दोनों एक साथ किसी एक चीज़ के अंदर मिलें, ये आज के समय में पॉसिबल बहुत कम लगता है। आप किसी को भी देख लीजिए अपने अड़ोस पड़ोस में, किसी को भी, क्या उसके पास में वो टाइम, वो पैसा वो है जो उससे वो अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर सके। एक ग्रोथ प्लान होना चाहिए करियर के अंदर कि आपको अभी तक की तो जो लाइफ है आपकी वो कट गई, लेकिन आने वाले समय में जैसे जैसे महंगाई बढ़ रही है, क्या उस हिसाब से आप जिस बिजनेस को आप चुनाव करने जा रहे हैं या जिस जॉब के अंदर आप जा रहे हैं, क्या वो उसके अंदर आपको मिल पाएगा? अगर ये सब नहीं तो आपके जो इतने सारे सवाल हैं, जो बेइंतहा आपके सवाल हैं, उन सवालों का जवाब क्या है? क्या आपने सोचा है? क्या अचानक से ऐसी कोई चीज़ आएगी आपकी ज़िंदगी में, लाखों रुपए, करोड़ों रुपए आपके पास आ जाएंगे? शायद नहीं। Graduation आपने किया, करने के बाद ज़रूरत है आपके लिए, आप Jobs के अंदर जा सकते हैं, Jobs में आप गवर्नमेंट सेक्टर को चुनाव कर सकते हैं, आप प्राइवेट सेक्टर के अंदर जा सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब में कितनी पॉसिबिलिटीज़ हैं जाने की, ये मुझसे बेहतर आप अच्छे से जानते हैं। प्राइवेट सेक्टर के अंदर कितनी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, क्या-क्या होता है वो भी शायद आप अभी उनसे वाकिफ़ ना हो, लेकिन जब आप उस फील्ड के अंदर जाएंगे तो शायद आपको पता चल जाएगा कि हाँ, मैं किन चीज़ों की मैं बात कर रहा हूँ। या जो आपके एक्सपीरियंस लोग हों आपके अड़ोस पड़ोस में, आप उनसे इस चीज़ के बारे में बात कर सकते हैं। प्राइवेट जॉब में कभी भी आपके लिए वो सब कुछ नहीं मिल पाता जो आप जीवन से अपने चाहते हैं, जो सपने हैं आपके वो कभी भी आप पूरे नहीं कर पाते हैं। हायर एजुकेशन हायर एजुकेशन आप कर सकते हैं ग्रेजुएशन करने के बाद में। आप कोई बिजनेस कर सकते हैं स्मॉल या लार्ज स्केल पर, या आप फ्रीलांसिंग का आप कोई काम कर सकते हैं। इन सबको करने के बाद क्या आपके पास में कोई ऐसा ऑप्शन बचता है कि हाँ, इन सबको आप इतने एंजॉय से, इतने एंजॉयमेंट के साथ आप ये काम कर पाएँ जिससे कि आपकी जो आने वाली ज़िंदगी जो है वो बहुत अच्छे से गुजर जाए। क्या ऐसा ऑप्शन है, क्या है जो आपके अंदर हमेशा उस मोटिवेशन लेवल को उसको हमेशा बना के रखे जिससे कि आपकी ज़िंदगी में कभी कोई प्रॉब्लम ना हो। वही उन्हीं सवालों के जवाब देने के लिए मैंने इस वीडियो का निर्माण किया है, जिसकी वजह से कि आप लोगों की ज़िंदगी में जो परेशानियां हैं वो धीरे-धीरे करके हट जाएं और एक अच्छा करियर आपके जीवन में आपको मिल पाए। यही मेरी मनोकामना है, यही मेरी इच्छा है कि मैं आप लोगों के लिए कुछ मैं गाइड कर पाऊँ जिससे कि आपके जीवन में करियर का एक अच्छे से चुनाव हो जाए। और जो मिसगाइडेंस जो मुझे लाइफ में हुई, मैंने सत्रह अठारह साल अपनी लाइफ के ऐसे बिता दिए जो कि शायद अगर मैं मुझे कोई अच्छी गाइडेंस मिली होती तो शायद मैं उस जगह पे नहीं होता। और आपके लिए तो बहुत ही इनिशियल स्टेज है जिससे कि मैं आपको बहुत अच्छे से गाइड कर सकता हूँ। बस ज़रूरत है आपको, आप मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो इस वीडियो के कमेंट में जाके आप मुझे कुछ पोस्ट कर सकते हैं। जो आपकी इच्छा हो आप वो कीजिए। मैं आपकी कॉल्स का इंतज़ार कर रहा हूँ। Thank you so much for watching. Wish you well.